पोटर लाइव में आगे बढ़ते वे सीधा रूप करेंगे बिलासपूर के तरफ तो बिलासपूर से हमारे समवाद आता सुधीर सुमन हमारे साथ जोड़ चुके हैं जी सुधीर जी आज क्या के खबरे सुर्खियों में रहेंगी करेंगे क्योंकि देखें 25 तारिक से नौटपा लगा हुआ है और आज नौटपा का तीसरा दिन है यह कहा जाता है कि जो प्रित्व है वो सुर्या के करीब माना जाता है इस वज़ा से जो भीशाड़ गर्मी है वो प्रित्व को पड़ती है इसको इसी को लेकर के बिलासपू तर जिस तरह हम देख रहे हैं कि जो टेमप्रेचर है वो कहीं ने कहीं 42 से लेकर के 44-45 डिग्री तक के अनुमान लगाया गया है कि बिलासपूर में जो तापमान है वो होने वाला है अब देखिए जो गर्मी तो बाढ़ रही है लेकिन जो लोग है वो कहीं ने कहीं ठंडे पर शहले से कुछ करने करके वह सुबा और साहिम को निकलने के ज्यादा तर निकल रहा है मिलासपूर में ज्यादा थो भीड़ा है वो घाल के समय में देखा जा रहा है उंप भी देड़ की और हत्या करके चुपाने का प्रियास किया गया था जो आत्मात्या होने की जिसे उसको फिल्मी स्टाइल में दरसाने के लिए चैसी पर लड़का दिया गया था लेकिन कुछ घंटों के बाद जो सीपत पुलिस हैं उन्हें सफलता हासिन मिले और कड़ी पुष्टाज के बाद ये मामला जो था उनका खुलासा किया गया और इस मामले पर दो आरोपियों को हिरासत में लेकर के जेल भेजा गया है बिल्कुल सिम्रन देखे डार्क मतदान के द्वारा लोकसभा चुनाव का मतपतर दिया गया था और विलासपूर जीले में तकरीबा 9,949 ऐसे डार्क मतपतर आए है उनकी वोटिंग भी चार जुन को होना है यानि कि उसी दिन ही जो लोकसभा के प्रत्यास से है उनका हैसला होना है देखे लगातार हम देख रहे हैं कि विसर गर्मी है और विजली भाग भी कहीं न कहीं मेंटेनेंस का काम कर रही है और ऐसे में बिलासपूर जीले में बिलासपूर जीले के तमाम सहरी छेत्रों में और गामिट छेत्रों में बिजली की कटवती की जा रही है और भीसर गर्मी में जो लोग है वो काफी समस्या से जूज रही है और यह बताया जा रहा है मेंटेनस क चलने वाली है तो कुछ दिन बच्चे है जो लोग है उन्हें काफी समस्यों का सामना कन पड़ेगा जी सुदी जी तमाम जानकारियों के लिए आपका धन्यवाद